Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs discussion. तो गाइस आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट CurrentAffairs बनेंगे उन सभी CurrentAffairs को हम यहाँ पर डिटेल से डिस्कस करेंगे। यह वीडियो यूपीएससी और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो चलो शुभारंभ करते हैं। बट आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Pdf link के नाम से एक लिंक दिया गया है, उस लिंक के थ्रू आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल तक पहुंच जाओगे। अगर इस तरीके से आपको वो टेलीग्राम चैनल नहीं मिलता है तो एक बहुत सिंपल तरीका है, डायरेक्टली टेलीग्राम ऐप को डाउनलोड करना, सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education यूपीएससी। जैसे ही आप इसको लिखोगे आपको मेरा चैनल मिलेगा। लगभग एक लाख बीस हज़ार से ज़्यादा लोग वहाँ पर ज्वाइन कर चुके हैं, तो आप भी ज्वाइन कर कर डेली बेसिस पर इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। तो स्टार्ट करते हैं हमारे इस अमेजिंग सेशन को। बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, काफ़ी सारी चीज़ें हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ में यूपीएससी ने अगर प्रीवियस ईयर में प्रीलिम्स में कोई क्वेश्चन पूछा है जो कि हमारे इन आर्टिकल से रिलेटेड है तो उस क्वेश्चन का डिस्कशन भी हम लोग साथ ही साथ में करेंगे। उनका एनालिसिस मैं आपको दूंगा कि किस किस प्रकार से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आज का सबसे पहला आर्टिकल होने वाला है evolution of coinage system in India. Bharat के अंदर किस प्रकार से कॉइन्स का इस्तेमाल होना शुरू हुआ, जो हमारे सिक्के हुआ करते थे उन पर किस किस प्रकार से जो इमेजेस है वो बनाई गई, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। अच्छा, ये आर्टिकल न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि यहाँ पर रिसेंटली एक बहुत बड़ी न्यूज़ कवर की गई थी जिसको मैंने दो बार ऑलरेडी कवर कर दिया है, एक बार The Hindu के वीडियो में और साथ ही साथ में एक बार मैंने कल वाले करंट अफेयर के वीडियो में कवर किया है। हुआ क्या था, तो रिसेंटली जो दिल्ली के चीफ मिनिस्टर है अरविंद केजरीवाल, इन्होंने हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी से एक रिक्वेस्ट करी है और उस रिक्वेस्ट के अंदर बोला ये कि जो नोट है ना, जो हमारे करेंसी नोट हैं, उनके ऊपर लक्ष्मी जी और गणेश जी का इमेज होना चाहिए। इस प्रकार की यहाँ पर एक रिक्वेस्ट की गई थी। फिर इसी में मेंशन ये भी किया गया कि भारत का जब आप लोग ट्रेडिशन देखते हो, इतिहास देखते हो, कॉइन एज सिस्टम को देखते हो, सिक्के जिस प्रकार से यूज़ किए जाते थे, तो कुषांस का समय था। देखो जब तक कुषांस ने रूल किया है, कुषांस ने कब तक रूल किया, थर्ड सेंचुरी एडी तक। तो उस समय पर आप देखोगे पहली बार कुछ ऐसे कॉइन्स लेकर आए गए थे, उन कॉइन्स का इस्तेमाल किया जाता था जिनके ऊपर लक्ष्मी जी का पिक्चर बना हुआ था। तो यही बात बोली गई कि उस समय पर जब इस्तेमाल किया जा सकता है तो अब क्यों नहीं किया जा सकता है। That is why coinage system news में बना हुआ है। तो इसी वजह से आपको ये पूरा का पूरा सिस्टम जानना है। ये सारी बातें मैं आपको कवर करवाता हुआ चलूँगा। चलो फिर आगे आते हैं और आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब सबसे पहले अगर हम लोग इतिहास देखते हैं कॉइनेज सिस्टम की, तो पहला कॉइन आता है वो है पंच मार्क कॉइन। स्टार्टिंग कहाँ से होती है? पंच मार्क कॉइन से। पंच मार्क कॉइन की बात करें तो ये सबसे पहली बार इशू किया गया था सेवेंथ और सिक्स सेंचुरी बीसी के समय पर या फर्स्ट सेंचुरी एडी के समय पर।
अब पहली बात, एक बात और ध्यान रखनी है, इसको हम लोग पंच मार्क्ड कॉइन क्यों बोलते हैं? हर चीज़ के पीछे का रीज़न होता है। तो पंच मार्क्ड कॉइन क्यों बोलते हैं? तो आप इस वाले कॉइन को अच्छे से देखो, यही कॉइन है जिसको पंच मार्क्ड कॉइन के नाम से जाना जाता है। इसको पंच मार्क्ड इसलिए बोला जाता है क्योंकि इसके ऊपर जिस प्रकार से फिगर्स को बनाया गया है ना, इस फिगर को बनाने में अलग अलग प्रकार की टेक्निक्स का इस्तेमाल किया जाता है। और वो जो टेक्निक है वो बेसिकली पंचिंग वाली टेक्निक है, पंच करके यहाँ पर फिगर्स को बनाया गया है। That is why इसको पंच मार्क्ड कॉइन बोलते हैं। नंबर वन चीज़। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि आपको बहुत अच्छे से ध्यान में रखना है, जहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, पूछा जा सकता है कि जो पंच मार्क्ड कॉइन है ये किस चीज़ के ज़्यादातर हुआ करते थे, तो मोस्टली ये सिल्वर के हुआ करते थे, यानी कि चांदी के बना हुए हुआ करते थे, ठीक है ना। अब जब हम लोग सिंबल्स की बात करते हैं तो उस पर अलग अलग प्रकार की फिगर्स बनाई जाती थी, जैसे कि सूर्य की फिगर हो गई, या फिर जो पहाड़ियाँ होती हैं हिल्स की फिगर हो गई, उस या फिर ट्रीज़ की फिगर हो गई। तो इस प्रकार से अलग अलग फिगर्स को पंचिंग वाली टेक्निक से बनाया जाता था। क्लियर हो गई इन्फॉर्मेशन। तो पंच मार्क्ड कॉइन्स क्या है, जिंदगी भर याद रखोगे। दूसरे कॉइन पर आते हैं। दूसरा है डायनेस्टिक कॉइन्स, ये भी इंपॉर्टेंट है। डायनेस्टिक कॉइन्स की जब हम लोग बात करते हैं ना, तो इन कॉइन्स के अंदर मतलब ये कॉइन काफ़ी हद तक रिलेटेड थे इंडो ग्रीक से। इंडो ग्रीक की बात करते हैं तो इंडो ग्रीक ट्रेडिशंस में हमने देखा है कुछ सिल्वर कॉइन्स हुआ करते थे और उसमें इंडो ग्रीक्स या फिर ग्रीक गॉड्स की या ग्रीक गॉडेसेस की यहाँ पर पिक्चर हुआ करती थी। जो ग्रीक गॉड और गॉडेसेस हुआ करते थे उनकी इमेजेस हुआ करती थी, और उसी प्रकार के इंडो ग्रीक वाले ही कॉइन्स डायनेस्टिक कॉइन्स के अंदर देखने को मिले हैं। डायनेस्टिक कॉइन्स में जब इस समय पर कॉइन्स का इस्तेमाल किया गया था तो बेसिकली वो इंडो ग्रीक से मिलते जुलते थे, और इन कॉइन्स को इशू किया गया है जनरली सेकंड सेंचुरी बीसी के समय पर या सेकंड सेंचुरी एडी के समय पर। अभी मैं आपके आपको पिक्चर दिखाऊंगा, don't worry, picture के थ्रू और अच्छे से क्लियर होगा। फिर उसके बाद में कुषांस का टाइम आता है। तो कुषांस जो कि आपको सेंट्रल एशियन रीजन में देखने को मिला करते थे। अब यहाँ पर क्या हुआ करता था कि कुषांस के समय पर जो कॉइन का इस्तेमाल किया जाता था, जो सिक्कों का इस्तेमाल किया जाता था, ये बेसिकली अलग अलग एम्पायर आए थे और इनके समय पर अलग अलग सिक्के बनने स्टार्ट हुए थे। तो कुषांस के समय पर जो सिक्के आए थे उस पर ज़्यादातर ओशे को देखने को मिला है। ओशा मतलब शिवजी, उसके साथ साथ मून डेटी मीरो, बुद्धा का इमेज देखने को मिला है। जैसा आप देख पा रहे होंगे ये जो यहाँ पर पर्टिकुलर कॉइन है ना, इसके ऊपर यहाँ पर शिवाजी का पिक्चर बना हुआ है, मतलब शिव जी का पिक्चर बना हुआ है। तो इस प्रकार से यहाँ पर बहुत सारे कॉइन्स आए थे कुषांस के टाइम पर। तो कुषांस कॉइन के बारे में ध्यान रखना। कुषाण जो कॉइन्स है ना, यहाँ पर जितने भी आइकोनोग्राफिक्स, जो भी ग्राफिक्स की फॉर्म्स हम लोगों को देखने को मिलती थी, ये कहाँ कहाँ से उठाई थी हमने? ग्रीक से, मेसोपोटामिया से, जोरोस्ट्रियन से, इंडियन मैथोलॉजी से, तो अलग अलग जगह से इन पर्टिकुलर फॉर्म्स को हम लोगों ने लिया था। उसके बाद यहाँ पर आप कह सकते हो इन इमेजेस को इन कॉइन्स के ऊपर बनाया था। इसमें यहाँ पर शिवजी, बुद्धा, कार्तिकेय, ये मेजर इंडियन डिटीज़ हुआ करते थे, मेजर आप कह सकते हो देवता हुआ करते थे जिनका सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता था। तो मतलब कहने का पर्पज़ है कि कॉइन्स के अंदर हम लोग देख पा रहे हैं कि स्टार्टिंग से ही गॉड और गॉडेसेस का जो इमेज है वो इस्तेमाल किया जाता है।
अगर आप लोग कॉइनेज सिस्टम को देखते हो तो यहाँ पर एक पर्टिकुलर पिक्चर देखने को मिलेगा, ये ब्लर है लेकिन कोई बात नहीं, काम की बातें दिख रही हैं तो वो हम लोग पढ़ सकते हैं। जैसे कि इंडो ग्रीक डायनेस्टी की बात करें तो इंडो ग्रीक डायनेस्टी पर कुछ इस प्रकार से यहाँ पर कॉइन्स आए थे जहाँ पे ढेर सारी इमेजेस बनी हुई हैं, जो भी ग्रीक गॉड्स हुआ करते थे उनकी इमेजेस बनी हुई हैं। फिर इंडिया की अर्लीस्ट कॉइनेज सिस्टम आया जहाँ पे आप देख पाओगे पहले तो स्टार्टिंग बिल्कुल प्लेन कॉइन था, फिर उसके बाद कुछ इसके ऊपर ठप्पे वगैरह लगाकर सील्स बनानी स्टार्ट कर दी थी। फिर उसके बाद में यहाँ पर ये थोड़ा सा और ज़्यादा डेवलप होता रहा। फिर उसके बाद में कुषाण कॉइनेज आया जहाँ पर हम लोगों ने देखा कि जो गॉड्स हैं उनकी इमेजेस बनाई गई हैं, शिव जी की इमेज यहाँ पर देखने को मिली है सिक्कों के ऊपर। फिर उसके बाद में कनिष्क वन कॉइनेज देखने को मिला करता था, इसमें भी यहाँ पर बहुत सारे अलग अलग जो डीटीज़ हैं उनकी पिक्चर्स देखने को मिलेगी। ऐसे यहाँ पर कनिष्क टू कॉइनेज देखने को मिला। फिर गुप्ता कॉइनेज देखने को मिला। गुप्ता कॉइनेज के समय पर अगेन यहाँ पर आप देख पाओगे अलग अलग डीटीज़ की इमेजेस देखने को मिली हैं कॉइन्स के ऊपर। फिर इस्लामिक डायनेस्टी के टाइम पर कॉइन्स देखने को मिले, ईस्ट इंडिया के समय पर देखने को मिले, मराठास कॉइनेज सिस्टम आया, साउथ इंडियन कॉइन्स देखने को मिले, है ना। तो इस प्रकार से यहाँ पर आप कह सकते हो ये कॉइन्स जो हैं वो चला करते थे। देश की आज़ादी से पहले जो प्रिंसली स्टेट्स हुआ करते थे वहाँ पर इस प्रकार से कॉइन्स यूज़ हुआ करते थे। तो अलग अलग प्रकार से यहाँ पर इतिहास रहा है कॉइन्स का। देखोगे सेवेंथ सेंचुरी सी के आसपास तो यहाँ पर इस प्रकार से कॉइन्स का इस्तेमाल किया जाता था। और फिर उसके बाद में यहाँ पर मेंशन किया जाता है अलग अलग रूलर आए, अलग अलग एम्पायर आए, उन्होंने सबने अपनी तरीके से अपने अपने तरीके के सिक्के निकाले और उस पर अलग अलग तरीके से आप कह सकते हो जो भी इमेजेस हैं, जो भी यहाँ पर फिगर्स हैं उनको यहाँ पर बनाया था। फिर आता है सतवाहना। अब यहाँ पर सतवाहना के बारे में बात करें तो इस समय पर जो इस टाइम पर जब इनका समय चल रहा था तो इस समय पर जो कॉइन्स थे ना वो ज़्यादातर कॉपर के हुआ करते थे, कॉपर के साथ साथ लेड के हुआ करते थे। हालांकि सिल्वर भी जाना जाया करता था, सिल्वर वाले भी थे, लेकिन कॉपर लेड के भी यहाँ पर अब शुरू हो चुके थे। ये कब की बात है? 270 बीसी से लेकर 30 बीसी के समय की बात है। ये जो कॉइन्स है ना इनके ऊपर अलग अलग इमेजेस हुआ करती, जैसे कि हाथी का इमेज हो गया, लायन, बुल, हॉर्सेस हो गए। उसके बाद में नेचर की जैसे हिल हो गया, पेड़ हो गया, इनकी इमेजेस भी यहाँ पर देखने को मिली हैं। जो सिल्वर कॉइन्स देखने को मिला करते थे सतवाहना के समय पर, इस पर अलग अलग पोर्ट्रेट भी बनाए गए थे। जैसा कि आप यहाँ पर देख पाओगे घोड़े का इमेज है यहाँ पर, है ना, यहाँ पर किसी बर्ड का इमेज है। इस प्रकार से बहुत सारी इमेजेस हैं। यहाँ पर आप कह सकते हो एक हिंदू सिंबल का इमेज देखने को मिलेगा, ओम का साइन देखने को मिलेगा। तो ये चीज़ें यहाँ पर कब के समय पर देखने को मिली थी? सतवाहना के समय पर। फिर आता है वेस्टर्न क्षत्रपा का समय। वेस्टर्न क्षत्रपा का समय यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे क्या होता है कि जो कॉइन्स है ना इनके ऊपर बहुत सारे लेजेंड्स का पिक्चर देखने को मिलेगा। जैसा आप लोगों को यहाँ पर नीचे कॉइन्स दिख रहे होंगे तो यहाँ पे काफ़ी सारे लेजेंड्स का पिक्चर यूज़ किया गया है जो कि जनरली ग्रीक, ब्राह्मी और खरोष्टी में भी यूज़ किए जाते थे, ठीक है ना। तो उन्हीं का यहाँ पर पिक्चर देखने को मिलेगा। फिर गुप्ता कॉइनेज की बात करते हैं। गुप्ता कॉइनेज के जब हम लोग बात करेंगे तो यहाँ पे जो टाइम पीरियड है फोर्थ से लेकर सिक्स सेंचुरीज एडी का जो देखने को मिलेगा टाइम पीरियड, यहाँ पे मेंशन किया गया है कि कुषांस को ही यहाँ पर पूरी तरह से फॉलो किया गया था। यानी कि गुप्ता ने भी, जो गुप्ता का पूरा टाइम पीरियड चला था, तो इन्होंने यहाँ पर कुषान्स के ट्रेडिशंस को ही पूरी तरह से यहाँ पर फॉलो किया। एक तरफ जैसे सिक्के हैं ना, तो एक तरफ यहाँ पर किसी राजा का फ़ोटो दिखाया और दूसरी तरफ यहाँ पर एक देवता का फ़ोटो बना दिया था सिक्कों के ऊपर। तो कुछ इस प्रकार से हुआ करते थे। जैसे कि यहाँ पर आप देखोगे ये जो सिक्का है ना, इस पर एक तरफ किंग हो गए जो कि यहाँ पर घोड़े पर सवार हैं, और दूसरी तरफ यहाँ पर एक इमेज देखने को मिल जाती थी। एक तरफ डीटी यानी देवता बना दिया करते थे और एक तरफ यहाँ पर राजा को बना दिया करते थे। तो इस प्रकार के इमेजेस, इस प्रकार के सिक्के देखने को मिले थे गुप्ता के समय पर। फिर उसके बाद में साउथ इंडियन कॉइनेज सिस्टम आया। साउथ इंडियन कॉइनेज सिस्टम में लगभग आप कह सकते हो कि चेरास, ये ध्यान रखना, चेरास के कुछ कॉइन्स देखने को मिले थे इलेवन से लेकर थर्टीन सेंचुरी में, कुछ इस प्रकार की वो पिक्चर्स थी। अब यहाँ पे सिर्फ आपको पिक्चर्स पिक्चर्स ध्यान रखनी है। जैसे चोला के समय पर अगर हम लोग बात करें नौ से लेकर तेरह सेंचुरी के बीच में, तो चोला के समय पर जो कॉइन्स है वो इस प्रकार से यहाँ पर हुआ करते थे। अगेन यहाँ पे बहुत सारी फिगर्स बनी हुई हुआ करती थी। देन यहाँ पर अलूपास जो हुआ करते थे उडुपी के, तो जो कॉइन इस समय के हुआ करते थे वो भी इस प्रकार से हुआ करते थे। इसमें कुछ ज़्यादा डिटेलिंग्स आपको देखने को मिलती नहीं है, दैट इज़ वाई यहाँ पर सिर्फ इमेजेस का इस्तेमाल किया गया है। बाकी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा जो भी डिटेलिंग्स थी वो सब यहाँ पर आपको पढ़ा दी गई हैं, ठीक है ना। तो ये पूरा का पूरा हमारा कॉइन ए सिस्टम रहा है, किस प्रकार से कॉइन्स के अंदर क्या क्या फिगर्स यूज़ की गई हैं वो रहा है। तो आपको ये जानकर बहुत ज़्यादा, मतलब आप कह सकते हो ये आपको पढ़ना ही पढ़ना है। आर्ट एंड कल्चर के अंदर आपसे सवाल पूछे जा सकते हैं कि कॉइन्स के अंदर कौन से समय पर कैसे कैसे कॉइन्स थे, कौन कौन सी फिगर्स का इस्तेमाल किया जाता था, क्योंकि आपको पता होगा आर्ट एंड कल्चर में ऐसे सवाल पूछे जाते हैं। इनफैक्ट जैसे कि हमारा इंडस वैली सिविलाइजेशन से बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि इस पर्टिकुलर एरिया में क्या क्या मिला था, कैसे लोग रहा करते थे, तो उस प्रकार से आप इसको रिलेट कर सकते हो, ठीक है ना। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अगले आर्टिकल में यूनिसेफ की एक रिपोर्ट के बारे में चर्चा की गई है। एक रिपोर्ट है जो कि बात ये करती है impact of heat waves on children के बारे में, यानी कि जो हीट वेव्स हैं, यानी कि जो गर्मी है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है हीट वेव्स की वजह से। तो इन हीट वेव्स का जो इम्पैक्ट है वो बच्चों के ऊपर बहुत ज़्यादा पड़ रहा है और अगर हम इसको अभी नहीं रोक पाए तो आने वाले समय पर ये बच्चों को और ज़्यादा बुरे हालात में डाल सकता है। इसको लेकर यूनिसेफ की रिसेंटली एक रिपोर्ट पब्लिश हुई है। तो पहली चीज़ यूनिसेफ क्या है, यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रंस फंड इसकी फुल फॉर्म है। इन्होंने एक रिपोर्ट रिलीज़ करी है, उस रिपोर्ट का नाम क्या है, उसका टाइटल है coldest year of the rest of their lives, protecting children from escalating impact of heat wave. ये इसका पूरा टाइटल देखने को मिलेगा, जहां पर इन्होंने मेंशन किया है कि आने वाले समय में साल 2050 तक हम देख पाएंगे सारे ही बच्चों के ऊपर कहीं ना कहीं हीट वेव का बुरा असर पड़ रहा होगा 2050 तक, यानी इस गर्मी का एक नेगेटिव इम्पैक्ट इन बच्चों के ऊपर पड़ रहा होगा, ऐसा एक अनुमान लगाया जा रहा है। ये रिपोर्ट किसने दी है, यूनिसेफ ने दी है और यूनिसेफ के नाम से ही पता चल रहा है ये बच्चों के लिए काम करता है। तो यूनिसेफ बेसिकली अपने आप में ही यूनाइटेड नेशन का एक इंपॉर्टेंट और स्पेशल प्रोग्राम है जो कि बात करता है, एफर्ट्स लगाता है ताकि बच्चों को हेल्थ, न्यूट्रिशन, एजुकेशन और जनरल वेलफेयर की फैसिलिटीज़ को प्रोवाइड करवाया जा सके, यानी बच्चों के लिए ये पर्टिकुलर बॉडी काम करती है।
क्वेश्चन यहाँ पर आता है, what are the findings of the UNICEF report. UNICEF report की ने क्या क्या बताया है, अपनी इस रिपोर्ट में क्या क्या चीज़ें मेंशन करी हैं। तो करंट सिनेरियो पहले यहाँ पर डिस्कस करेंगे। अभी करंट टाइम पे क्या सिचुएशन चल रही है, तो लगभग 559 मिलियन जो बच्चे हैं ना, उनके ऊपर बुरा असर पड़ा है हीट वेव की फ्रीक्वेंसी से। हीट वेव क्या होती है? जब गर्मी अचानक से अचानक से कुछ दिन के लिए ना बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, अचानक से कुछ दिन के लिए बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, उसको हम लोग हीट वेव बोलते हैं। तो इस प्रकार के हीट वेव दुनिया भर में देखने को मिलते हैं। तो हुआ क्या, पूरे दुनिया भर में 559 मिलियन चिल्ड्रन जो है ना, इनके ऊपर बुरा असर पड़ा हीट वेव की वजह से, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया जा रहा है, हीट वेव फ्रीक्वेंसी की वजह से। और काफ़ी सारे बच्चे ऐसे हैं जिनके ऊपर हीट वेव ड्यूरेशन यानी लंबे समय तक हीट वेव रहा, heat wave severity, heat wave बहुत खतरनाक हुआ, एक्सट्रीम हाई टेम्परेचर हुआ, ये अलग अलग प्रकार के हीट वेव्स हैं। इन सब चीज़ों की वजह से ही यहाँ पर बच्चों के ऊपर एक निगेटिव इम्पैक्ट पड़ा है, ऐसा यहाँ पर कहने का पर्पज़ है यूनिसेफ के रिपोर्ट का। इन्होंने बोला कि साल 2020 तक अगर हम लोग बात करें तो साल 2020 तक सिचुएशन ये थी कि हर चार में से जो एक बच्चा है, क्या हर चार में से जो एक बच्चा है वो कहीं ना कहीं हीट वेव से जूझ रहा था 2020 तक। और अभी हमने कोई कदम नहीं उठाया, इस हीट वेव को ठीक नहीं किया तो साल 2050 तक सिचुएशन और बदतर होगी। हर चार में से कम से कम तीन बच्चा होगा जो कि हीट वेव से परेशान होगा, हीट वेव का निगेटिव इम्पैक्ट उस बच्चे के ऊपर पड़ रहा होगा। क्लियर हुई इन्फॉर्मेशन। Then उसके बाद में जो बच्चे southern, western, south eastern Asia, eastern और साउथ ईस्टर्न यूरोप में रह रहे हैं, यहाँ पर हीट वेव थोड़े लंबे समय तक एक्सपीरियंस किया गया, क्योंकि जो हीट वेव वो कुछ दिनों के लिए होता है और अगर कुछ ज़्यादा दिनों के लिए हो जाए तो बेसिकली उसको हम लोग बोलते हैं लॉन्ग ड्यूरेशन वाला हीट वेव। तो ये जो एरियाज़ मैंने आपको बताए ना, इन पर्टिकुलर रीजन के अंदर जो हीट वेव है बहुत लंबे समय तक रुका, जिसका अगेन जितना लंबे समय तक रहेगा उतने बुरे हालात वो वहाँ पर क्रिएट करेगा। क्लियर हुई इन्फॉर्मेशन। फिर उसके बाद में यह रिपोर्ट मेंशन करती है फ्यूचर इम्पैक्ट के बारे में कि आने वाले समय पर क्या हालात होने वाले हैं। देखो बहुत सारे बच्चे मैंने आपको बता दिया कि लगभग 2050 तक बुरे हालात में होने वाले हैं इस हीट वेव की वजह से, और ये इसकी संख्या जो है वो लगातार इंक्रीज़ होती हुई नज़र आएगी अगर हम लोगों ने इस पर्टिकुलर पोल्यूशन को रोका नहीं तो। या फिर आप कह सकते हो हर एक बच्चा, जो भी बच्चा होगा पृथ्वी के ऊपर, वो 2050 तक हीट वेव की चपेट में होगा अगर इस पर्टिकुलर सिचुएशन को नहीं रोकी गया तो। हीट वेव कैसे हो रहा है? गर्मी लगातार बढ़ रही है, क्लाइमेट चेंज की वजह से हो रहा है, पॉल्यूशन की वजह से हो रहा है। पॉल्यूशन की वजह से अभी आप लोग देख पाओगे लगातार जो हीट वेव्स हैं वो इंक्रीज़ होती हुई नजर आती हैं, और इससे बच्चों और बूढ़ों बेसिकली दोनों को ही बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। अब क्वेश्चन ये है कि बच्चों के ही ऊपर क्यों ज़्यादातर इम्पैक्ट पड़ता है, क्योंकि देखो हीट वेव अगर कोई लंबे समय तक रुके, सपोज यहाँ पर पंद्रह बीस दिन तक हीट वेव पड़ने लगा, तो इससे यहाँ पर बच्चों के ऊपर इम्पैक्ट इसलिए पड़ेगा क्योंकि बच्चे बाहर जाते हैं खेलने के लिए।
है ना। एडल्ट्स से ज़्यादा बच्चे बाहर जा रहे हैं स्पोर्ट्स के लिए, दूसरे एक्टिविटीज़ के लिए, तो कहीं ना कहीं आप कह सकते हो इस हीट का इम्पैक्ट उस बच्चे के ऊपर पड़ सकता है। इम्पैक्ट क्या पड़ेगा? मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स बढ़ सकती हैं, बच्चे के अंदर स्ट्रेस क्रिएट हो सकता है। आप कह सकते हो हीट वेव की वजह से हीट स्ट्रोक आ सकता है, हीट स्ट्रेस एलर्जी हो सकती है, रेस्पिरेटरी कंडीशंस बेकार हो सकती हैं, अस्थमा हो सकता है। और जहाँ पर जितनी ज़्यादा गर्मी होती है उतनी ज़्यादा बीमारियाँ पैदा होती हैं। अफ्रीका का एग्जाम्पल ले लो, कितनी गर्मी रहती है और ज़्यादातर बीमारियाँ वहीं से निकल कर आ जाती हैं। तो यहाँ पे मॉस्किटो से संबंधित बीमारियाँ बढ़ती हैं गर्मियों के समय पर। कार्डियोवास्कुलर डिजीज़ भी हो सकती हैं, अंडर न्यूट्रिशन, डायरिया, इस प्रकार के जो इम्पैक्ट है वो बच्चों के हेल्थ के ऊपर पड़ते हुए नजर आते हैं, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया है। फिर यहाँ पर बोलते हैं चिल्ड्रन की सेफ्टी के लेकर एक बहुत बड़ा खतरा यहाँ पर बन सकता है, क्योंकि होगा क्या, सपोज़ यहाँ पर कहीं पर हीट वेव पड़ रहा है, गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही है, जिसकी वजह से सब कुछ वहाँ पे सूख गया, अब लोगों को कुछ मिल नहीं रहे हैं वहाँ पे खाने वगैरह के लिए, अपना जीवन व्यतीत करने के लिए, तो लोग क्या करेंगे, लोग उस पर्टिकुलर एरिया से निकल कर दूसरे जगह पर जाएंगे जहाँ पे उनको सारी सुविधा मिल पाए। तो माइग्रेशन, डिस्प्लेसमेंट ये सारा होता है। और जब भी आपने देखा होगा माइग्रेशन वगैरह होता है, जब किसी दूसरी जगह पर जाकर रह रहे होते हैं तो वहाँ पे भी बहुत सारी लड़ाइयाँ होती हैं, वहाँ के लोगों से कॉन्फ्लिक्ट वगैरह क्रिएट होते हैं, तो इससे बच्चों को फिजिकल हार्म भी पहुँच सकता है। वॉयलेंस के अंदर यहाँ पर आप कह सकते हो बच्चे के प्रति बहुत सारी हिंसा भी देखने को मिल सकती है। तो ये आने वाले समय के कुछ इम्पैक्ट्स पड़ सकते हैं, ऐसा यहाँ पर यह रिपोर्ट बताती है। फिर रिपोर्ट ने बताया आखिरकार क्या क्या हमारे पास में रिकमेंडेशंस हैं, क्या क्या कदम हम लोग उठा सकते हैं इस पर्टिकुलर सिचुएशन को ठीक करने के लिए। तो हमें यहाँ पर ज़रूरत है कुछ सोशल सर्विसेज को लेकर स्टेप्स को उठाने की, मतलब इन्होंने खुद बाकायदा बताया है। जैसे पहली चीज़, जो कंट्रीज़ है ना, उन्होंने क्या करना है, बच्चे को बचाना है क्लाइमेट चेंज से। कैसे? पहली बात, आपको सोशल सर्विसेज सोसाइटी के अंदर जो भी सर्विसेज है बच्चे के प्रति अलग अलग सर्विसेज उसको बढ़ावा बढ़ाना होगा। साथ ही साथ में बच्चे को तैयार करना होगा, प्रिपेयर करना होगा, ताकि जो बच्चा है ना वो क्लाइमेट चेंज वाली सिचुएशन में रह सके, क्योंकि क्लाइमेट चेंज वाली सिचुएशन इतनी जल्दी ख़त्म नहीं होने वाली। क्लाइमेट चेंज मतलब वही टेम्परेचर का बढ़ना। फिर तीसरा आपको देखने को मिलेगा prioritising children and youth in climate finance and resources. जो भी क्लाइमेट फाइनेंस आपको देखने को मिलेगा, यानी कि ये जो पोल्यूशन वगैरह हो रहा है, क्लाइमेट चेंज जैसे इवेंट्स हो रहे हैं, इसको ठीक करने के लिए जो भी पैसा वहाँ पे खर्चा जा रहा है उसमें बच्चे को थोड़ा प्रायोरिटी के ऊपर रखा जाए, बच्चे के लिए पहले काम किया जाए। साथ ही साथ में जो हमारे क्लाइमेट चेंज वाले और भी डिजास्टर सिचुएशन देखने को मिलती है, इसको हम लोग रोक सकते हैं एक कदम उठा के, वो है ग्रीन हाउस गैस एमिशंस को रिड्यूस करके। यानी ग्रीन हाउस गैस एमिशंस कम हो जाएंगे तो ऑब्वियस सी बात है इससे पोल्यूशन और कम हो जाएगा। फिर उसके बाद में यहाँ पर इस रिपोर्ट के अंदर एक बात और बोली गई है, वो इन्होंने ये बोली है कि आने वाले समय सत्ताईसवां कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ की मीटिंग होने वाली है। आपको पता होगा जो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी छब्बीसवीं वाली मीटिंग थी ये कहाँ पे हुई थी? ये पिछले साल हुई थी स्कॉटलैंड के ग्लासगो में, है ना। और अब की बार यहाँ पर सत्ताईसवीं वाली एक और मीटिंग होने वाली है जहाँ पर एनवायरनमेंट को लेकर डिस्कशन किया जाएगा। और जो ये सत्ताईसवीं वाली मीटिंग होने वाली है ये कहाँ पे होने वाली है? इजिप्ट के अंदर होने वाली है, ठीक है ना। तो ये बात आपने यहाँ पर ध्यान में रखनी है। वो याद बोलेगा कि क्या है कि आने वाले समय पर जो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ की मीटिंग होगी ना, वहाँ पे हमें इस मुद्दे को उठाना होगा और इसके ऊपर प्रॉपरली यहाँ पे चर्चा करनी होगी। क्लियर हो गया? तो ये था हमारा पूरा का पूरा इंडेक्स। अब इस प्रकार के कुछ और इंडेक्सेस भी आते हैं तो उन इंडेक्सेस के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। जैसे एक इंडेक्स आता है यहाँ पर यूनिसेफ की साइड से आता है, यून मतलब यूनि पहले वाला जो मैं भी आपको इंडेक्स डिस्कस किया है ना, ये भी यूनिसेफ ने रिलीज़ किया है और ये वाला भी यूनिसेफ ने ही किया है। इस वाले इंडेक्स में आपको क्या देखने को मिलेगा, मेंशन किया जाता है ये यूनिसेफ का चिल्ड्रन क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स है। इसके अंदर कंट्रीज़ की अलग अलग रैंकिंग देते हैं, जहां पर बच्चों के ऊपर क्लाइमेट चेंज की वजह से बुरे हालात होंगे उस कंट्री की रैंकिंग बहुत डाउन होगी। जहां पर बच्चों के लिए कुछ ना कुछ किया जा रहा होगा, क्लाइमेट चेंज के ज़्यादा इम्पैक्ट बच्चे के ऊपर नहीं पड़ रहे होंगे, उनकी रैंकिंग एक अच्छी कंडीशन पर होगी, है ना। तो बेसिकली कहने का पर्पज़ है, ऐसी एक रिपोर्ट और आती है और एक और रिपोर्ट आती है, उसका नाम है Notre Dame global adaptation initiative index, ठीक है ना। ये ध्यान में आपको रखना है। इस प्रकार के कुछ इंडेक्सेस है जिसको यूनिसेफ लेकर आता है। तो आपसे सवाल बन जाते हैं कि ऐसे कि पूछा जा सकता है एंडी गेन इंडेक्स ये कौन रिलीज़ करता है, यूनिसेफ रिलीज़ करता है। इसी प्रकार से यहाँ पे चिल्ड्रन क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स कौन लेकर आता है, यूनिसेफ लेकर आता है, क्योंकि ऐसे सवाल बने हैं पहले भी। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अगला आर्टिकल बात करता है सैंडलवुड स्पाइक डिजीज़ के बारे में। सैंडलवुड जिसका आप लोगों ने थंबनेल भी देखा होगा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर देना। एक छोटा सा टारगेट होता है टू के प्लस लाइक्स का, यार आप लोग पहुंचा सकते हो लेकिन पहुंचाते नहीं हो, तो <laughs> इतना काम ज़रूर से कर दिया करो, एक सपोर्ट मिलता है और क्या, वीडियो भी आगे यहाँ पर फिर बढ़ता है धीरे धीरे। चलो फिर नए आर्टिकल पर आते हैं वापस से। सैंडलवुड स्पाइक डिजीज़, हाल ही में क्या हुआ है, एक स्टडी कंडक्ट करी गई और उस स्टडी में बताया यह गया कि जो ये सैंडलवुड स्पाइक डिजीज़ है, यानी कि जो चंदन के पेड़ होते हैं या चंदन की लकड़ी होती है ना, इन चंदन के पेड़ों को एक बीमारी बुरी तरह से हिट करती है और उस बीमारी की वजह से इस चंदन की लकड़ी के ऊपर बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। तो बोला यह गया, एक स्टडी कंडक्ट की गई, उस स्टडी में बोला गया सैंडलवुड स्पाइक डिजीज़ कहीं ना कहीं एक थ्रेट, एक आप कह सकते हो खतरा है हमारे कमर्शियल कल्टीवेशन ऑफ सैंडलवुड पर। यानी कि जो चंदन की लकड़ी का हम लोग कमर्शियल कल्टीवेशन करते हैं, कमर्शियल कल्टीवेशन का मतलब है इसको उगाया जाता है और इससे बहुत सारे पैसे भी अर्न करे जाते हैं अलग अलग जगह पर इसका इस्तेमाल कर कर। तो कहीं ना कहीं जो बीमारी है ये हमारे हमारे इस पर्टिकुलर सेक्टर पर बहुत बुरी तरह से इम्पैक्ट डाल सकती है। आने वाले समय में हो सकता है यहाँ पर इससे जिस प्रकार से अर्निंग हम अभी कर रहे हैं वो उस प्रकार से अर्निंग आने वाले समय पर ना कर पाएँ।
समझ में आई बात? Now sandalwood spike disease है क्या, ये जान लेना। ये आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, खासकर जीएस पेपर नंबर थ्री एनवायरनमेंट के अंदर, क्योंकि ये लगातार न्यूज़ में बना हुआ है। सैंडलवुड स्पाइक डिजीज़ बेसिकली एक इन्फेक्शियस डिजीज़ है, एक इन्फेक्शन की वजह से होती है और वो इन्फेक्शन होता है एक बैक्टीरिया की वजह से, बैक्टीरियल पैरासाइट की वजह से, जिसको हम लोग बोलते हैं फाइटोप्लाज्मा। इसकी वजह से यहाँ पे सारी की सारी बीमारी फैलती है। और ख़तरनाक बात यहाँ पर यह है कि ये जो बीमारी है एक पर्टिकुलर प्लांट से दूसरे पर्टिकुलर प्लांट में फैल जाती है। और उससे भी खतरनाक बात यहाँ पर यह है, इसका कोई सोल्यूशन नहीं है। सैंडलवुड स्पाइक डिजीज़ का कोई सोल्यूशन नहीं है, कोई उपाय नहीं है इस इन्फेक्शन का। एक उपाय है खाली, क्या है? क्योंकि आप लोग सोच रहे होंगे सर हर प्रॉब्लम का सोल्यूशन होता है तो कोई ना कोई उपाय तो होगा। हाँ, एक उपाय है, वो क्या है? उसको जड़ से काट दो, जड़ से काट दो, ख़त्म कर दो। जहाँ पर भी इन्फेक्शन हुआ है पेड़ के ऊपर उसको काट के ख़त्म कर दो, पेड़ वहीं पे वैसे भी मर गया वो, तो उससे कोई फ़ायदा तो हुआ नहीं ना। अगर हम उस बीमारी को ठीक कर पाते तो वहाँ से चंदन की लकड़ी जो हमें मिलती, हम उससे बहुत सारी अर्निंग भी किया कर सकते थे, वहाँ पे की जा सकती थी, आप ऐसा कह सकते हो। तो बेसिकली बीमारी को ठीक करने का कोई प्रोविज़न नहीं है, अभी कोई सोल्यूशन नहीं है, केवल क्या कर सकते हैं, पेड़ को काट कर फेंक सकते हैं। नाउ ये जो डिजीज़ है, जो बीमारी है सैंडलवुड स्पाइक डिजीज़, ये सबसे पहली बार कहाँ पर देखने को मिली थी? कर्नाटका के अंदर कोडागू में 1899 में। लगभग उस समय पर हमने देखा, मतलब 1899 में सबसे पहली बार ये पाई गई और उस समय पर ये बीमारी बहुत ज़्यादा आगे बढ़ रही थी। और 1903 से लेकर 1916 तक, ध्यान से सुनना, 1903 से लेकर 1916 तक लगभग एक मिलियन से ज़्यादा जो सैंडलवुड ट्रीज थे ना, इनको रिमूव कर दिया गया था, इनको हटा दिया गया था कोडागू और मैसूर के अंदर। क्यों? क्योंकि इसी सैंडलवुड डिजीज़ का खतरा उस समय पर बना हुआ था। चिंता वाली बात क्या है? चिंता वाली बात यहाँ पर यह है कि लगभग एक से लेकर पाँच परसेंट तक जो सैंडलवुड ट्रीज़ होते हैं ये कहीं ना कहीं हर साल ख़त्म हो जाते हैं इसी पर्टिकुलर बीमारी की वजह से। साइंटिस्ट ने वार्निंग भी दी है कि हो सकता है कि आने वाले टाइम पर अगर इस बीमारी का ट्रीटमेंट ना मिला तो सैंडलवुड की जितनी भी संख्या है वो पूरी ख़त्म कर दे, सैंडलवुड की जितनी भी पॉपुलेशन है वो सब समाप्त कर दे, ऐसा भी हो सकता है। तो बीमारी इतनी खतरनाक है। लेकिन रिसेंटली हाल ही में एक कदम उठाया गया। वो कदम क्या है? इस बीमारी को टैकल करने के लिए, इस बीमारी से लड़ने के लिए हमारे हम क्या कर रहे हैं, अभी एक रिसर्च कर रहे हैं कि इसका कुछ उपाय निकाल रहे हैं। कौन कौन कर रहा है वो? Institute of wood science and technology जो बैंगलोर में है, इन्होंने यहाँ पर कोलेब्रेशन कर रखा है Pune based national centre for cell science के साथ में। और अब यहाँ पर ये लोग, इनको 50 लाख रुपए भी दिए गए, एक फाइनेंशियल एलोकेशन दिया गया है 50 लाख रुपए का, ताकि यहाँ पर ये इसके ऊपर रिसर्च कर सकें और सैंडलवुड स्पाइक डिजीज़ का एक सोल्यूशन लेकर आ सकें, इसका एक उपाय लेकर आ सकें। नाउ अब यहाँ पर एक और बहुत इंपॉर्टेंट बात आती है कि आखिरकार ये सैंडलवुड है क्या। इंडियन सैंडलवुड के बारे में आपने पढ़ना है बहुत अच्छे से, इसका आईयूसीएन स्टेटस वगैरह क्या है वो सारी बातें आपने पढ़नी है क्योंकि क्वेश्चन बन सकता है।
जब हम लोग बात करते हैं इंडियन सैंडलवुड की तो इसका साइंटिफिक नेम है सेंटेलम एल्बम, ठीक है ना। इसको हम लोग इंडियन सैंडलवुड के नाम से जानते हैं। ये ज़्यादातर ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट स्पीशी कहलाती है, मतलब जो सूखी जगह होती है ना वहाँ पर ये ज़्यादातर उगाया जाता है और ख़ासकर China, India, Indonesia, Australia, Philippines में आपको ज़्यादातर इसका कल्टीवेशन देखने को मिलेगा। लेकिन ध्यान रखना जो ड्राई डेसिडियस एरा होता है, जो जहाँ पे सूखा ज़्यादा होता है वहीं पर सैंडलवुड को उगाया जाता है। नाउ ये जो सैंडलवुड है ना, ये इंडिया के कल्चर के अंदर बहुत समय से इस्तेमाल हो रहा है। देखो इसको शादियों वगैरह के अंदर में, इनफैक्ट यहाँ पर जब किसी की मृत्यु होती है, है ना, तो जब यहाँ पर क्रिमेशन होता है, पूरा प्रोसेस होता है, तो उस समय पर भी यहाँ पर सैंडलवुड का यूज़ किया जाता है। समझ में आई बात। अब जो ये सैंडलवुड है ना, ये आपको 20 मीटर तक देखने को मिलता है। 20 मीटर तक इसका पेड़ ग्रो होता है। जो रेड सैंडलवुड होता है, लाल कलर का भी देखने को मिलता है, डार्क ब्राउन कलर का भी होता है, रेडिश कलर का भी होता है, डार्क ग्रे कलर का भी देखने को मिलता है। इसकी वैल्यू अपने आप में बहुत ज़्यादा है और अगर जितना मजबूत और जितना ठोस अगर ये सैंडलवुड होगा उसकी वैल्यू उतनी ज़्यादा देखने को मिल जाती है, ऐसा यहाँ पर आप कह सकते हो। एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है, सैंडलवुड का आईयूसीएन रेड लिस्ट स्टेटस क्या, ये जान लेना। आईयूसीएन लिस्ट मतलब यहाँ पर यह है कि इसकी सिचुएशन क्या है। तो ये वल्नरेबल कैटेगरी में है कि मतलब चलो अभी अच्छी खासी संख्या तो है, लेकिन अगर कोई बीमारियाँ ऐसी आती रहीं, जैसे सैंडलवुड स्पाइक डिजीज़ है, इस प्रकार की बीमारियाँ अगर आती रहें तो ये क्या करेंगी, इस संख्या को पूरी तरह से ख़त्म कर देंगी। और ख़त्म कर देंगी तो इससे क्या होगा, हमारे पास में सैंडलवुड होगा नहीं, हम लोग कुछ जनरेट नहीं कर पाएंगे उससे। तो आईयूसीएन रेड लिस्ट में ये वल्नरेबल कैटेगरी में है, ध्यान रखना। बाकी इसका इस्तेमाल देखें तो इंडिया के अंदर इसको हम लोग चंदन के नाम से जानते हैं, श्रीगंध के नाम से भी जानते हैं। इसका इस्तेमाल अलग अलग जगह पर होता है, जैसे सैंडल ऑयल भी बनाया जाता है, चंदन का तेल भी आता है, जिसका इस्तेमाल मतलब इस सैंडलवुड का इस्तेमाल परफ्यूम्स के अंदर या फिर जो अगरबत्तियाँ होती हैं उसके अंदर, कॉस्मेटिक्स के अंदर, साबुन के अंदर, मेडिसिन्स के अंदर भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। सैंडलवुड जो ऑयल है ना, इसका जो तेल बनता है वो बहुत अच्छा माना जाता है। बहुत सारी बीमारियों को बेसिकली एक एंटीसेप्टिक की तरह काम करता है। आपके सूजन वगैरह है तो उसको भी यहाँ पर ठीक करने में मदद करता है। आपको कोई स्ट्रेस हो रहा है उसको कम करने में मदद करता है, हाइपरटेंशन को कम करने में मदद करता है, आपकी स्किन के एलर्जीज़ को ख़त्म करने में मदद करता है। तो ये सारे फ़ायदे हैं सैंडलवुड के। फिर एक बात और ध्यान रखना, सैंडलवुड सबसे ज़्यादा कौन कौन से एरिया में उगाया जाता है, तो इंडिया में हमने देखा सैंडलवुड ज़्यादातर आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, बिहार, गुजरात, कर्नाटका, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और तमिलनाडु में उगाया जाता है। ये मेजर ग्रोइंग एरियाज हैं सैंडलवुड के। नाउ अब देखो यहाँ पर यूपीएससी ने एक प्रश्न पूछा था साल 2016 में, किसको लेकर, रेड सैंडर्स को लेकर। रेड सैंडर्स मतलब सैंडलवुड को लेकर यहाँ पर बात की गई, लाल चंदन की लकड़ी के बारे में ही चर्चा की गई है।
तो यहाँ पर क्या बोला गया, with reference to red sanders sometimes seen in news, कभी कभी ये रेड सैंडर्स न्यूज़ में देखने को मिलता है। तो इनके रेफरेंस में दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना यह है कि कौन सा स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। पहला स्टेटमेंट बोलता है कि जो ये ट्री की स्पीशी है, जो पेड़ की प्रजाति है ना, ये ज़्यादातर पाई जाती है साउथ इंडिया के कुछ हिस्सों में। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है ये जो प्रजाति है, ये जो इंपॉर्टेंट ट्रीज़ है ना, ये ज़्यादातर ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में पाए जाते हैं साउथ इंडिया में। कौन सा सही ऑप्शन? इसका ऑप्शन ए सही है, केवल साउथ इंडिया में पाए जाते हैं, क्योंकि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, देखो कर्नाटका, फिर उसके बाद महाराष्ट्र, तमिलनाडु, ये सारे हमारे सदर्न स्टेट्स हैं। तो खासकर जो ट्री स्पीशी है ज़्यादातर यहाँ पर साउथ इंडिया के अंदर पाई जाती है, मतलब बेसिकली यहाँ पर रेड सैंडलवुड के बारे में बात की जा रही है, तो ये तो खासकर साउथ इंडिया में देखने को मिलती है। लेकिन फिर उसके बाद में यहाँ पे बोला गया ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में उगाई जाती है, ऐसा नहीं है। मैंने आपको पहले बताया ड्राई एरिया में, जो सूखे एरिया हैं वहाँ पर ये ज़्यादातर उगाई जाती है। तो इस वजह से जो ऑप्शन ए है जो है वो बिल्कुल आपका सही देखने को मिलेगा। तो रेड सैंडर्स मैंने आपको बता दिया, खासकर साउथ ईस्टर्न पोर्शन में उगाए जाते हैं, जैसे आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, कर्नाटका में सबसे ज़्यादा ये सैंडलवुड उगता हुआ नज़र आता है, ठीक है ना। रेड सैंडर्स की बात कर रहे हैं, रेड सैंडर्स, ये रेड सैंडलवुड है, इसका साइंटिफिक नेम है टेरोकार्पस सेंटिलेनस, ठीक है ना। चलो आगे आते हैं। तो उसके बाद आखिरी आर्टिकल है, यहाँ पर एक नदी के बारे में बात करेंगे। हालांकि नदी ये रिसेंटली न्यूज़ में थी, लेकिन हमने यहाँ पर प्रॉपरली डिस्कशन इसका अभी तक किया नहीं है, तो अब यहाँ पर डिस्कशन करेंगे ताकि कुछ छूटे ना। तो यहाँ पे हम बात करने वाले हैं सूखा पाइका रिवर के बारे में। तो सूखा पाइका जो रिवर है ये सत्तर साल पहले इसने बहना बंद कर दिया है, सूख गई है। तो अब यहाँ पर ओडिशा सरकार ने इसको वापस से, आप कह सकते हो कि नया करने के लिए, वापस से इस नदी को जीवित करने के लिए इसका रिवाइवल प्लान जो है ना वो स्टार्ट कर दिया है। क्योंकि हमारे नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने इसको लेकर डायरेक्शन दिया था कि भैया ओडिशा शुरू करो यहाँ पर इस पूरी नदी को जो कि सत्तर साल पहले ही सूख चुकी है। तो इस वजह से सूखा पाइका रिवर न्यूज़ में है। तो सूखा पाइका रिवर क्या है, आओ इसके बारे में थोड़ा सा जानते हैं। ये बेसिकली यहाँ पर महानदी रिवर की ही एक डिस्ट्रीब्यूटरी है। महानदी रिवर से ही निकल कर जाती है सूखा पाइका रिवर, और फिर बाद में 40 किलोमीटर बहने के बाद में महानदी में ही मिल जाती है। कहाँ पर? तारापुर वाले डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है ना, तारापुर में यहाँ पर मिल जाती है, ठीक है। अब ये महानदी से निकल कर बेसिकली यहाँ पर तारापुर में मिल जाती है, सेम डिस्ट्रिक्ट के अंदर, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। सूखा पाइका रिवर एक इंपॉर्टेंट सिस्टम है महानदी का, है ना, क्योंकि महानदी का जो एक ऐसा सिस्टम है जो कि बाढ़ वगैरह को रोकने में मदद करता है। इस वजह से भी यहाँ पर आप कह सकते हो कि इसका जो इम्पोर्टेंस है इतना ज़्यादा है कि आपको एग्जाम के लिए इसको पढ़ना है, सूखा पाइका रिवर। अब महानदी रिवर से निकल रही है तो महानदी रिवर के बारे में आपको जानना होगा, क्योंकि सूखा पाइका के बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है, लेकिन महानदी के बारे में काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। महानदी रिवर सिस्टम अपने आप में जो हमारा पेनिनसुलर इंडिया है, पेनिनसुलर इंडिया मतलब जहाँ पे आप देख पाओगे इंडिया का जो इतना हिस्सा है जो पानी के आसपास है, यानी कि समुद्र से टच करता है, है ना, वो बेसिकली पेनिनसुलर रीजन कहलाता है। तो उस पेनिनसुलर रीजन में जो महानदी है वो तीसरी सबसे बड़ी नदी है। पहले गोदावरी है, दूसरी कृष्णा है, उसके बाद में इस पर्टिकुलर रीजन में महानदी तीसरी सबसे बड़ी नदी देखने को मिलती है ओडिशा राज्य में। इसका जो एरिया है ना, महानदी नदी, ऐसा नहीं कि सिर्फ ओडिशा में फैली हुई है, ओडिशा के साथ साथ छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, झारखंड, महाराष्ट्र सभी जगह पर इसका बेसिन देखने को मिलेगा। तो अपने आप में बहुत ज़्यादा बड़े एरिया को यहाँ पर ये कैप्चर करती है। सोर्स की बात करें तो कहाँ से निकलती है? ये निकलती है सिहावा से। एक प्लेस है सिहावा, वहाँ से निकलती है। कहाँ पे? छत्तीसगढ़ के अंदर धमतरी डिस्ट्रिक्ट है, उसके अंदर से। इसकी महानदी की मेजर ट्रिब्यूटरीज है, सहायक नदियाँ हैं, जैसे सियोनाथ, हसदेव, मांड, एब, ये सारी अलग अलग सहायक नदियाँ हैं जो कि महानदी को ज्वाइन करती हैं अलग अलग एरिया से। जैसे मैं आपको एक पर्टिकुलर इमेज दिखाऊं तो आपको यहाँ पर इस वाली इमेज में देखने को मिलेगा, ठीक है ना। अगर हम लोग बात करें ओडिशा की तो भारत के मैप में ओडिशा यहाँ पर है। यहाँ पे आप देख पाओगे यह है महानदी और इस प्रकार से ये निकल रही है। बहुत सारी सहायक सियोनाथ, ऊपर मांड, आइब, ये सारी नदियाँ इसके अंदर जाकर मिलती हैं। तो बहुत एरिया, बहुत बड़ा एरिया यहाँ पर कैप्चर कर रखा है इस महानदी ने, ठीक है ना। क्लियर हो गया, नाम ही इसका महानदी है। फिर उसके बाद में आगे आते हैं, ये एक और बात है, महानदी के ऊपर बहुत सारे इंपॉर्टेंट डैम्स हैं, बहुत सारे अलग अलग बांध, बहुत सारे प्रोजेक्ट्स देखने को मिलते हैं। जब बात करते हैं हम लोग डैम्स की ना, तो हीराकुंड डैम, हीराकुंड डैम जो कि भारत का सबसे लंबा डैम है, वो भी महानदी नदी के ऊपर ही है। उसके बाद में रविशंकर सागर हो गया, दुधवा रिजर्वायर, सोंदुर रिजर्वायर, हसदेव बांगो, तंदुला और दूसरे और मेजर प्रोजेक्ट्स हैं, वो सब महानदी के ऊपर हैं। इंडस्ट्रीज़ की अगर हम लोग बात करें तो जो महानदी का बेसिन है ना, इसके अंदर मतलब इस नदी के अंदर बहुत सारे मिनरल रिसोर्सेज पाए जाते हैं, बहुत सारा पावर रिसोर्सेज पाया जाता है। इस वजह से यहाँ पर इसके आसपास बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ देखने को मिलेंगी। आयरन और स्टील प्लांट देखने को मिलेंगे भिलाई में, एल्यूमिनियम फैक्ट्रीज देखने को मिलेंगी हीराकुंड और कोरबा में, और फिर उसके बाद में पेपर मिल देखने को मिलेगी कटक के पास में, सीमेंट सेक्टर, सीमेंट फैक्ट्री देखने को मिलेगी सुंदरगढ़ के पास में। ऐसी और भी बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ है जो कि इस नदी के आसपास है, क्योंकि यहाँ पे इस नदी में बहुत सारे रिसोर्सेज पाए जाते हैं, मिनरल्स पाए जाते हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर इन इंडस्ट्री को ढेर सारे बेनिफिट्स हो सकते हैं। तो नदी के बारे में इसलिए पढ़ा क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस आपसे बन सकते हैं, क्योंकि साल 2014 में एक सवाल बना था। सवाल क्या था? कंसीडर द फॉलोइंग रिवर्स. यहाँ पर आपको तीन नदियों के नाम दिए गए हैं, बैराक, लोहित और सुबानसिरी। बताना यह है कि इन तीनों में से कौन सी नदी अरुणाचल प्रदेश से बहती हुई गुजरती है। Option A one only, option B two and three only, option C one and three only, या फिर ऑप्शन डी तीनों सही हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, मतलब two and three only. Lohit और सुबानसिरी दो नदियां ऐसी हैं जो कि अरुणाचल प्रदेश से गुजरती हैं। बैराक कहाँ से निकलती है? बैराक निकलती है मणिपुर हिल से, ठीक है ना। तो यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश का कोई नाम नहीं है, बैराक नदी का लिंक कोई अरुणाचल प्रदेश से है नहीं, तो ये अपना आप कैंसिल हो जाता है। तो यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश से जो मेजर रिवर्स बहती हैं, सुबानसिरी है, लोहित है, तेलुआर, दिहांग, सियांग, कामेंग, ये सारी रिवर्स आपको देखने को मिल जाती हैं।
ठीक है ना। तो ये था आज का हमारा डिस्कशन। आई होप आपको काफ़ी सारी बातें जानने को मिली हैं, काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें आपके पास में आ चुकी हैं जो कि प्रीलिम्स और मेंस दोनों के लिए बहुत रेलिवेंट है। चलो फिर इसी के साथ में करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।